आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हरे धनिए और सूखे आम से बनने वाली खट्टी chutney की रेसिपी। आप इस chutney को खाने के साथ भी सर्व कर सकते हैं और आप चाहें तो इसे किसी भी स्नैक्स के साथ सर्व कर सकते हैं। chutney बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे hara dhaniya. तो यहाँ मैंने दो मुट्ठी hara dhaniya लिया है ताकि इस chutney का टेस्ट बहुत ही अच्छा आए। और इस chutney में हम यूज करेंगे सूखी खटाई, या आप इसको सूखा आम भी कह सकते हैं। और इसको मैंने दो घंटे गर्म पानी में भिगो के रखा है ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए काफी हद तक ये सॉफ्ट हो चुकी है। तो ये सूखी खटाई हम इसमें डाल देंगे। खटाई आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। अगर आपको कम खट्टा चाहिए तो आप इसकी क्वांटिटी को कम भी ले सकते हैं। और इसी पानी को हम यूज करेंगे chutney को पीसने के लिए। तो जितनी पतली आपको रखनी है आप उतना पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे पांच लहसुन की कलियां, तीन सूखी साबुत लाल मिर्च, तीन हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कम ज्यादा कर सकते हैं। आधा इंच का टुकड़ा अदरक का कटा हुआ। और अब इसमें हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच सूखा हुआ पुदीना। अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश यूज कर लें। एक चौथाई चम्मच सादा नमक, एक चौथाई चम्मच काला नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और अब हम यहाँ पर जार बंद कर लेंगे और इस chutney को हम बारीक पीसकर तैयार कर लेंगे। यहाँ हमने chutney को पीसकर तैयार कर लिया है और देखिए इतनी गाढ़ी ये chutney होनी चाहिए। हरे धनिए और sukhe aam खट्टी chutney बनकर तैयार है।